आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि यूपी सरकार की एक बड़ी भर्ती यानी कि UPSI की जॉब के लिए हम अपने आप को कैसे तैयार करें, कैसे प्रिपरेशन करें कि इस एग्ज़ाम में मेन इंपॉर्टेंस रखने वाले सब्जेक्ट जैसे कि Science, Political Science और Geography, कम से कम इन सब्जेक्ट की वजह से हमारे UPSI का जो एग्ज़ाम है उसमें हमारा एक भी नंबर जो है वो ना कटे। तो चलिए देखते हैं आज की हमारी वीडियो। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो हमने अभी बात की कि Science और Political Science और Geography को हम तैयार कैसे करें। तो मेरे चैनल पर वैसे तो अगर देखा जाए तो 30% जो सिलेबस है इनका वो मैं कवर कर चुकी हूँ, उसका मैं लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में भी दे दूँगी। तो Biology की videos अप्रॉक्स 44-45 मैं अपलोड कर चुकी हूँ। इसी तरह Political Science की भी और Geography में Indian Geography और Lucent Geography मैं दोनों ही अपलोड कर चुकी हूँ। तो आप कह सकते हैं कि इस एग्ज़ाम के लिए UPSI का जो एग्ज़ाम है उसमें 30% जो अगर हम इसका पोर्शन देखें तो वो मैं चैनल पर वीडियोस के माध्यम से अपलोड कर चुकी हूँ। लेकिन हम केवल वहीं तक लिमिटेड बिल्कुल नहीं रहेंगे, हम आगे भी बढ़ेंगे। जितना हमने कवर कर लिया है ठीक है, आप उन वीडियोस को जाकर देख लें अगर आपने अभी तक नहीं देखी है। वो टॉपिक अगर आपने कवर नहीं कर किए हैं तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है वहाँ जाकर वीडियो देख सकते हैं। बाकी जो हमारा रह गया 30% या फिर जो बाकी जितना सिलेबस हमारा रह गया इन सब्जेक्ट के लिए, वो हम आज से रेगुलर वीडियोस बनाएंगे आपके UPSI के एग्ज़ाम के लिए, ताकि इन सब्जेक्ट पर हम जो अपनी पकड़ है वो मजबूत कर सके। तो इन सब्जेक्ट के लिए आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं, Science, Political Science और Geography, क्योंकि इसके लिए हम रेगुलर वीडियोस जो है चैनल पर लेकर आ रहे हैं। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन जो स्टूडेंट के दिमाग में आता है, कोई भी अब अगर आप एग्जाम ले लें, UPSI के अलावा किसी भी एग्जाम की अगर बात करते हैं, तो हमारे मन में सबसे बड़ी बात आती है कि हम कहाँ से पढ़ें, हमारा जो मेन सोर्स है बुक्स है, हम बुक्स कौन कौन सी पढ़ें। तो बुक्स के लिए भी हम अलग से एक स्ट्रेटजी लेकर ज़रूर आएंगे, लेकिन मेरा ये मानना है कि आप किसी भी अगर एक सब्जेक्ट को पढ़ते हैं तो एक सब्जेक्ट के लिए आप कई सारी बुक्स को रेफर मत करिए। एक बुक आप पकड़ लीजिए, उस बुक पर अपना विश्वास बनाइए कि हाँ अगर मैं ये बुक जो कवर कर लेता हूँ तो मैं एग्ज़ाम में क्वेश्चन अगर इस सब्जेक्ट से पूछा जाएगा तो मैं उसे अपनी क्लियर कर लूँगा, उस क्वेश्चन को सॉल्व कर लूँगा। तो एक ही बुक को पकड़ कर रखिए, उसे बार बार इतनी अच्छी तरह से पढ़ें, आप इतनी अच्छी तरह से पढ़ें कि अगर उसमें से कोई भी क्वेश्चन अगर पूछा जाए एग्जाम में तो आपके सामने एकदम से आपके नज़र के सामने वही सेम टॉपिक जो है आ जाए कि ये टॉपिक जो है हमने पढ़ा था, और उस टॉपिक जैसे ही आपके दिमाग में आएगा आपका क्वेश्चन जो है ऑटोमेटिक सॉल्व हो जाएगा। तो पैसे पर आप कैसे पढ़ते हैं मुझे नहीं पता, मैं अपना तरीका बताती हूँ। किसी भी टॉपिक को कवर करते हुए एक टॉपिक कवर किया, उसके बाद शांत बैठिए, कुछ मत करिए, बस अपने आप सोचिए, अपने आप में सोचिए कि मैंने क्या पढ़ा है, अपने आप रिवाइज करिए, किसी और की ज़रूरत आपको नहीं होनी चाहिए। अपने आप रिवाइज करिए कि आपको कितना समझ में आया, नहीं समझ में आया तो दोबारा उसको पढ़िए। तो इस तरह से अगर आप पढ़ेंगे तो आपका जो सब्जेक्ट पर पकड़ है वो बहुत अच्छे से बन जाएगी। बाकी बुक्स अगर आप पूछना चाहें तो कई क्वेश्चन, कई बच्चों के कमेंट आते हैं कि एनसीईआरटी बुक्स को रेफ़र करें या नहीं करें। तो अगर आप कोई और बुक नहीं रेफ़र कर रहे हैं तो और एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं तो एनसीईआरटी बुक्स भी अच्छी हैं, आप एनसीईआरटी बुक्स को भी रेफ़र कर सकते हैं। उसके बाद कंपटीशन की बात करें, कंपटीशन जो है अब की बार बहुत है। 2016 में जो आपकी UPSI की वैकेंसी आई थी, अगर उसकी बात करें तो तब 3 से 4 लाख जो है फॉर्म भरे गए थे, लेकिन अभी जो है फॉर्म जिस स्पीड से भरे जा रहे हैं तो मान के चलिए कि कम से कम 13 से 14 लाख, 13 टू 14 लाख जो स्टूडेंट्स हैं UPSI का फॉर्म जो है वो भर रहे हैं। तो कंपटीशन है वो कई गुना ज़्यादा बढ़ चुका है। दूसरी बात, लॉकडाउन की वजह से जो लोगों को गवर्नमेंट जॉब की इम्पोर्टेंस पता लग चुकी है कि गवर्नमेंट जॉब जो है वो क्या है, आपकी स्थायी है, आपका हमेशा एक विश्वास करने लायक आपको जो है एक आमदनी जो है वो देती है। तो लॉकडाउन के दौरान लोगों के पास टाइम बहुत था और टाइम था तो लोगों ने यूट्यूब वीडियोस देखी हैं, अपना जो है सेल्फ एनालिसिस किया है, अपनी सेल्फ स्टडी बहुत की है। तो ऑटोमेटिक रूप से आप समझ जाइए कि जो है अब की बार कॉम्पिटिशन जो है बहुत ज़्यादा होने वाला है। और स्टूडेंट्स की अगर बात करें तो 2016 में क्योंकि 3 से 4 लाख स्टूडेंट थे और अब की बार जो फॉर्म भरे गए हैं वो 13 से 14 लाख जो है फॉर्म जो है भरे जाने की जो है संभावना है। तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा होने वाला है, इसलिए अपने आप को जो है इतना तैयार करें कि आपका एग्ज़ाम में क्वेश्चन गलत ना हो, इतनी तैयार करें कि अगला जो आपके स्टूडेंट आपके साथ बैठा होगा उसकी तैयारी आपसे कितनी ज़्यादा हो सकती है, ये सोचकर अपनी तैयारी किया करें। अब क्वेश्चन है कि एक्सपेक्टेड डेट, तो डेट क्या होगी? तो इतनी बड़ी भर्ती है, लगभग आप कितनी वैकेंसी आई है, 9534 जो है आपकी सीटें हैं, वैकेंसी है इस एग्जाम के लिए। 13 टू 14 लाख इसमें फॉर्म भरे जा रहे हैं और इतनी बड़ी यूथ जनरेशन को, इतनी बड़ी युवा जो है, युवाओं को कोई भी सरकार नहीं चाहेगी कि निराश किया जाए। इसलिए योगी सरकार जल्दी से जल्दी यही चाहेगी कि इस एग्ज़ाम की जो डेट है वो निकाला जाए और ज़्यादा इसे लटकाया ना जाए। तो मैक्सिमम आप मैक्सिमम की बात नहीं करते, हम मिनिमम की बात करते हैं। तो मिनिमम जो अगर एक्सपेक्टेड डेट देखें हम इसकी, तो फिफ्टींथ अगस्त से आपके जो है UPSI के एग्ज़ाम जो है शुरू होने की संभावना है। तो 15 अगस्त से आप मान के चलिएगा कि आपका एग्ज़ाम जो है UPSI के जो एग्ज़ाम होने शुरू हो जाएंगे। इससे भी अगर थोड़ा सेफ लिमिट में माने तो 1 अगस्त, क्योंकि हम सभी स्टूडेंट हैं और हम बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहेंगे इतनी बड़ी भर्ती के लिए, UPSI के लिए हम बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहेंगे। अगर हमें लगता है कि एग्ज़ाम 15 अगस्त से शुरू होने वाले हैं तो हम मान के चलेंगे कि एग्ज़ाम हमारा 1 अगस्त से ही होगा। तो अपने आप को 1 अगस्त के तहत जो है रेडी करके रखिए ताकि एग्ज़ाम की डेट आने पर आपको बिल्कुल भी पैनिक ना हो, बिल्कुल भी हड़बड़ाहट ना हो। तो ये एक छोटा सा स्ट्रेटजी था कि हम UPSI के एग्ज़ाम के लिए अपने आप को कैसे तैयार करें। हमारा जो मेन मोटो होगा UPSI के एग्ज़ाम के लिए, हम तीन सब्जेक्ट को पकड़ कर चलेंगे, Science को, Political Science और Geography. इन तीनों सब्जेक्ट में हम इतनी महारत हासिल करेंगे कि हमारा कोई भी क्वेश्चन जो है गलत ना हो। तो तैयार हो जाइए, आज से हमारी रेगुलर वीडियोस जो है यूट्यूब पर आने वाली है UPSI के प्रिपरेशन के लिए। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कर दें अपने फ्रेंड्स के साथ और लाइक करना ना भूलें। Thank you, thank you so much.